बांग्लादेश में आवामी तख्तापलट। बांग्लादेश में आरक्षण पर मचे बवाल बाद हालात इतने बेकाबू हो गए कि कि वहां सोमवार को प्रधानमंत्री शेख हसीना को पद के साथ देश भी छोड़ना पड़ा। हसीना बहन के साथ विमान से गाजियाबाद के हिंडन एयरपोर्ट पर उतरी। वह लंदन जाने की तैयारी में है। इस बीच बांग्लादेश में सेना ने कमाल संभाल ली। आर्मी चीफ वकार उज जमा ने देश के नाम संबोधन में कहा कि 48 घंटों में अंतरिम सरकार कामकाज संभाल लेगी। आर्मी चीफ ने यह ऐलान ऐसे वक्त किया जब दो दिनों में हसीना सरकार के खिलाफ बड़े पैमाने पर हिंसक प्रदर्शन हुए और इनमें 100 से ज्यादा जानें गईं। हसीना के देश छोड़कर जाने के बीच टीवी पर संदेश में आर्मी चीफ ने कहा कि मैं देश की सारी जिम्मेदारी ले रहा हूं। हम आंतरिक सरकार बनाएंगे, देश को संभालेंगे। आंदोलन में जिन लोगों की हत्या की गई है उन्हें इंसाफ दिलाया जाएगा। बांग्लादेश के संस्थापक शेख मुजीबुर रहमान की छिहत्तर वर्षीय बेटी हसीना 2009 से सामरिक रूप से अहम इस दक्षिण एशियाई देश की बागडोर संभाल रही थी। उन्हें जनवरी में हुए बारहवें आम चुनाव में लगातार चौथी बार कुल पांचवी बार प्रधानमंत्री चुना गया था। देश में दो महीनों से कोटा सिस्टम के खिलाफ उग्र प्रदर्शन हो रहे हैं। इसमें अब तक 300 से ज्यादा मौतें हो चुकी हैं। दो दिन पहले ही इस आंदोलन ने सरकार विरोधी रूप धरा और शेख हसीना के इस्तीफे की मांग पर पूर्ण सहयोग आंदोलन शुरू किया।